आज स्वाम लेकूम मैं पाकिस्तान स्टॉक मार्केट से अंबर अली आए हो किर्दार निभाने दुनिया में तो कुछ ऐसा कर जाओ कि जिसकी जमाना मिसाल दे और जिसकी जमाना मिसाल देता हो वो अपनी मिसाल आप किसी तारीफ के या उनके नाम की मैं क्या तश्रीख करू उनका नाम किसी तारीफ का नाम होताज एकेडी आज हम इंटर्वी करने आए हैं एकेडी के ओफिस चलते हैं अंदर और पूछते हैं उनसे कुछ सियासी कुछ स्टॉक के बारे में और कुछ सवालाद आज हम जिस शक्सित के पास आए हैं वो किसी तारीफ की नाम होताज अपना नाम आप किंग आफ स्टॉक मार्केट माशाला से सर एकेडी अकील करीम डैडी साहब सर असलाम देखो देखें इस वक जो सिच्वेसन है रिफ सिच्वेसन है अन्रेश्ट है मुल्क में पॉलिटिकल पार्टिया आपस में एक दूसरे के सफारा है ठीक है तो इस में हमें साइक्विटी मार्केट थोड़ी प्रेशर में रहती है लेकिन वैल्यूएशन इतनी सस्ती है कि आज भी इस मार्केट में इन्वेस्टर को एडवाइस किया जाता है कि बिल्कुल इन्वेस्ट करें क्योंकि लेकिन स्पेकुलेटर को दूर रहना चाहिए क्योंकि डे टू डे ट्रेट करना इस वक सिच्वेसन नहीं है कि आप डे टू डे ट्रेट करें तो इन्वेस्टर के लिए म मैं समझता हूं, यह मार्किट सस्ती भी और अच्छी भी है। शॉर्ट टाइम में यह दो तीन महीने बाद हम इसको बहुत अच्छे लेवल पे देख सकते हैं। एसको पॉजिटिव इंपेक्ट आएगा या आप क्या समझते हैं। देखें ओयल मार्किटिंग कंपणी और रिफाइनरीस के पैसे रुके वे हैं। जिसकी वज़ा से उनको इंपोर्ट में मुस्किलात आ रही है। और अगर इसी तरह इनको लिक्विटिटी इशू होगा तो आपकी रिफाइन प्रोडेक्ट मार्किट में नहीं मिलेगी। और शॉर्टेज हो सकती है तो यह गवर्मेंट ने अच्छा स्ट्रेफ्स लिया है। कि जिन जिनके पैसे निकलते हो उनको बले आप स्लोली देते जाएं ताकि उनका भी काम चलता रहे और कवर्मेंट को भी मुस्किलात ना हो। सर, Time of India में आर्टिकल आया है कि पाकिस्तान को नेक्स 36 अरब रुपे रिटर्न करने हैं आई एम एफ को तो आपको क्या लगता है पर पाकिस्तान इतना अरेंज कर पाएगा। देखें पाकिस्तान के ओपर जो लोन है ना अब टाइमस ओफ इंडिया का तो मैं कुछ नहीं कहता लेकिन हाँ मैं ये जरूर कह सकता हूं कि हमारे मामलात इतने ज्यादा बुड़े नहीं हैं जितने लोग बता रहे हमारे पॉलिटिकल इस्टेबिलिटी आ जाएगी तो हम हमारे इशू खतम हो जाएंगे और जो रीपेमेंट हमारी है उसी तरह हमारे सामने आगे कमेंटमेंट भी पड़ी है और हमारे अगर बजट वगएरा को हम देखते हैं तो हमने रेवेन्यू टार्गेट इस दवह अच्छा चीव किया है और आगे भी मैं समझता हूं गौर की प्राइस बड़ी है हम अप्रिशेट करते हैं क्योंकि इसी तरह गौर्णमेंट अगर अपनी सारी सबसीडी विड्रो कर लेगी तो मुझे नहीं लगता कि दुनिया का कोई भी मुल्क पाकिस्तान को मना कर सकता है और इस वक भी पाकिस्तान की जो जीडी पी की साइज है 388 बिलियन डॉलर तो यह अगर हम देखते हैं तो तक्रीमन साथ हजार साथ अरब रुपे की हमारी जीडी पी इस वक्त है और अगर हम इसको डेट से कमपेर करते हैं तो डेट काफी उपर नहीं है नीचे है तो पहली बात तो यह है कि लोगों को यह समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान के नंबर इतने बुड़े नहीं है जितने लोग पैनिक करने के लिए बताते हैं तो मेरा अपना ख्याल है कि हम अपनी एकनोमी को और डेफिनेट आगे बहतर होता हुँ देखने और इंशालला किसी किसम के डिफॉल्ट का कोई भी खतरा नहीं है पिछले चार स सालमे में हमने अच्छी खासी बीस बिलियन डॉलर से उपर की रीपेमेंट की है और आगे भी हमारी कैपेसिटी है कि हम ये रीपेमेंट बहुत आसानी से करेंगे और इसकी वज़ा से किसी किसम की प्राबलम भी नहीं होनी चाहिए सर सिमिन सेक्टर इंटरनेशनल कोईल के रहा है तो समर सीजन भी आ गया है अब आपका क्या कहता है कि सिमिन सेक्टर को किस तरह का चेंज देखे सिमिन में जाए अफगानिस्तान का कौल है वो अच्छा कौल है और मैं समझते हूं सस्ता भी है तो हमारी सिमिन कंपनियों के लिए तो फाइदे वाली बात है हमारे ल पर होने की वज़ा से कॉल भी काफी हाई रेट पे बिक रहे हुआं तो पाकिस्तान के लिए तो अच्छी बात है कि अफगानिस्तान में पाकिस्तानी करदसी से भी आप import कर सकते हैं तो मेरा ख्याल है कि हमें कोसिस करनी चाहिए और इसके साथ-साथ हमें एक और काम करने की जरूरत है कि train network हर सूरत में अफगानिस्तान का पाकिस्तान के साथ होना चाहिए ताकि यह जो आपका freight वगिरा है वो भी काफी सस्ता हो सकता है सर, market इतनी नीचे आगई है, index भी नीचे है और investor भी मायूस है तो इसमें आपका क्या कहना है कि performance में कि आपको क्या लगता है कि news भी आई है कि इस week market अच्छी performance देगी तो आपको क्या लगता है कि इस बात में कितना दम है देखें, मार्किट सस्ती है, बिल्कुल ठीक है, मार्किट में वैल्यू है, इन्वेस्टर मार्किट से साइड लाइन बैठा हुआ है, साइड लाइन बैठने की भी वजू आते हैं, कि पॉलिटिकल अनसर्टिनिटी है, और फिर अमेरिका और चाइना और रश्या, जिनका हमा कोई लेना देना नहीं है हमारे लोग उनके ओपर बाते करना सुरू हो जाते हैं मैं समझता हूँ कि लोगों को इत्यात से बात करनी चाहिए क्यों कि इस्टॉक एक्चेंज में इंवेस्टर काम करता है और आप लोगों के प्रोपेगंडे की वज़ा से इन्वेस्टर्स सफर कर सकता है लेकिन मार्किट इस वक्ट फुल आफ वैल्यू है और इन्वेस्टमेंट के लिए यह जन्नत है और मैं नहीं समझता हूं कि इस वक्ट पाकिस्तान में इससे बहतर अपोर्चनिटी कहीं मि ने जो बात किये वो सुपर टेक्स लगाने की किये जिनके पास विनफॉल्ड प्रॉफिट है उनकी बात कर रहे हैं तो ठीक है हमारे मुलक इस वक्ट तकलीव में हैं और हमें हर किसम की कुर्बानी देने की जरूरत है तो मैं नहीं कहता है कि गौर्णमेंट इस तरह के करती है तो यह तो मुलक के इंटरस्ट में हैं और इस में तो हर अदमी को चाहिए कि इस गौर्णमेंट को सपोर्ण करे इस तरह के काम के में सच्छार की बेहतरी के लिए आपशुर को और नियू इएटर को आप या मशवारा देंगे इसवक्त तो मैं समझता हूँ मसवरा यही है कि opportunity है, investment की जन्नते market सस्ती है, इस valuation पे तो कभी हमने before नाइन्टी जब नाइन्टी एट में nuclear blast वा तर तब भी इस value पे shares हमने नहीं देखे थे, तो investor को बिलकुल इस market में आके invest करना चाहिए, और opportunity के फाइदा उठाना चाहिए. पेट्रोल की वज़ा से इतना influence हो गया है, कोई market impact आएगी, market में जो investor हो, lower investor हो या overseas, तो आपको क्या लगता है, इस वक्त वो market में रहें या market से exit कर जाएं? देखें, overseas investor तो जारी बात है, जब devaluation होता है, तो वो आवइट करता है market पे काम करने से, लेकिन local के तपास रुपी है, तो उनको तो कोई problem नहीं होनी चाहिए, उनके लिए तो मैं समझता हूना कि opportunity है. Sir, मेरा आपके, आपसे सवाल है कि, जो Stead Bank of Pakistan ने, उन्होंने अभी एक data release की है, foreign direct investment के उपर, कि fiscal year 2022 के 10 months में, foreign direct investment का जो profit और dividend है, वो 10% increase होगा. और ये भी बताया गया है कि किन-किन sectors में होगा, जैसे के food and beverages, टेली कॉम, financial business, chemical and power. Sir, आप इस data को कैसे देखते हैं, कि क्या ये right है, कि इस sectors में लोगों को buying करनी चाहिए, आगे चलके ये अच्छा perform करेंगे? देखें, इस वक्त पाकिस्तान जो है, consumer item के लिए तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि 22 करोड की हमारी अपनी population है, और इस तरह के investment में तो opportunity है, और ये तो investment के लिए, मैं समझता हूँ, इससे ज़्यादा opportunity और कोई हो नहीं सकती, और इस वक्त time भी है, के valuation भी बहुत सस्ती है, और state bank definite जो भी data देता है, वो मैं समझता हूँ, उस पर हमें शक करने की भी ज़रूरत नहीं है, वो बिल्कुल correct होता है, तो मेरा ख्याल है के कोई, ओके सर, सर मेरा next question है, के जो काईबोर रेट है, वो 264 best points जाने 14.10% इंक्रीज हुआ है, 13 year higher rate इसने हिट किया है, तो inflation भी और 13 और 14% प्रेडिक किया है, के from June to September ये और इंक्रीज होगा, तो आप कैसे देखते हैं, के उस वक्त मार्केट कैसे परफॉर्म करेगी, इसके advantages और इसके disadvantage क्या है, है हमारी economy के लिए और हमारी market के लिए भी? देखें, इस वक्त जो है आपने ये बात की, inflation की, तो inflation तो higher side पे है, और ये कोई हम एकेले नहीं है, पूरी दुनिया का issue है, और अभी हमने oil price बढ़ाई है, उसका भी inflation आएगा, लेकिन हम गौर्णमेंट को हत्तले अमकान कोसिस करिए, कि पूर को नुक्सान ना हो, तो आपकी ये बात के inflation मैं समझता हूँ, काफी higher side पे जाएगा, ठारा बीस परसंट तक भी जा सकता है, और उस टाइम पे definite interest rate बढ़ाने की भी बात ये हो रही होगी, लेकिन इस वक अगर हम काईबो रेट तो देखते हैं, जो चौदा सारी चौदा के बीच में हैं, तो मेरा अपना ख्याल है कि इस वक रूपी भी काफी under value है, तो गौर्णमेंट को कोसिस करनी चाहिए, कि ये interest rate फृर्दर ना बढ़े, क्योंकि अगर आप interest rate बढ़ाते हैं, तो उससे loser government of Pakistan खुद होगी, क्योंकि अगर इस वक चौदा पंद्रा परसेंट पे आप काईबो रेट है, और अगर आप बोरो करने जाते हैं, तो काईबो प्लस थ्री और काईबो प्लस फोर से नीचे तो आपको मिलेगा नी, तो बीस परसेंट इंट्रेस रेट बन जाता है, अगर आप इसको फृर्दर बढ़ाते हैं, इन्फलेशन आना है, ये आप जैन बे रख लो, ये हो नहीं सकता कि ना है, लेकिन इसको आप गौर्णमेंट को बाकी चीजों से उसको टेकल करने की ज़रूरत है, क्योंकि फृर्दर इंट्रेस रेट बढ़ाना इस मार्किट के लिए भी नुकसान दे और गौर्णमेंट ओपाकिस्तान का अपना बड़ा नुकसान है, सर मेरा नेक्स क्वेस्चन है कि जैसे के अंबर ने भी आप से सवाल किया कि गवर्णमेंट ने जो हाई अर्निंग कंपनीज हैं उन पे टेक्स इंक्रीज कर दिया है, तो इसका जो है आटो सेक्टर पे क्या एंपेक्ट होगा, क्योंकि आटो सेक्टर भी वन आफ दी हाई अर्निंग सेक्टर में आती है, देखें इस वक्ट जिसका भी वन फोल प्रॉफिट है और गवर्णमेंट ने उसको सुपर टेक्स लगाया है, लेकिन आप ये देखें कि इतने हाईर इंटरस रेट के बावजूद भी कोई सेक्टर में हमने नहीं देखा कि कोई बहुत ज़्यादा फाल आया हो, तो मेरा ख्याल है कि मुझे नहीं लगता कि छोटा मोटा अगर गवर्णमेंट पांच साथ दस परसंट भी सुपर टेक्स लगाती है, तो जारी बात है कि बैंक्स इनकी भी विंट फोल अर्निंग है, आटो सेक्टर है, सिमेंट साथ बहुत ज़्यादा नहीं है, स्टील भी पैसे बना रहा है, तो मेरा तो पैसे सबीर है, तो मेरा ख्याल है कि हर एक को त्यार रहना चाहिए, क्योंकि यह हमारा अपना मुलक है, और इसके उपर हर कोई को एसास होना चाहिए, कि अगर हमारे उपर अगर टेक्स थोड़ा ज़्यादा लग जाता है, तो गौर्मेंट स्ट्रॉंग होगी तो गौर्मेंट स्ट्रॉंग होगी, तो हम वीक नहीं हो सकते हैं, ग्रोथ पाकिस्तान में इतने हायर इंटरस रेट के बावजूद भी हम समझते हैं, कि पांच परसंट नहीं तो सारे चार परसंट तक तो डेफिनेट आ सकती है, तो मुझे नहीं लगता किसी कमपनी को इ पाकिस्तान में बहुत है, और अभी तक हम अपनी डिमांड पूरी नहीं कर पाए, तो अगधर दूसरी तरफ अगर सप्लाई ज़्यादा होती और डिमांड कम होती फिर तो इनको इशू हो सकता था, लेकिन अबी भी डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो मैं समझत हूँ छोटा मोटा अगर गौर्रमेंट टेक्स लगा भी देती है तो उसकी फिकर करने की जरूरत नहीं है सार वैसे देखा जाए तो आप पॉलिटिक्स में भी हैं रियल स्टेट में भी हैं और बहुत सारे इंक्रीज हो गया है तो आप क्या देखते हैं कि कौन सी हुकूमत हमारे कंट्री के लिए ज्यादा बहतर है देखें हर आदमी अपने हसाब से स्यासतदान हत्ता ले मेकान कोसी सकता है कि परफॉर्म करें और उसके लिए इंटरस रेट का तो तालूग ज़्यादा तर इंफलेशन से ही होता है तो इमरान खान के दोर में सुरू में इंटरस रेट कम भी थे फिर वो इंटरस रेट बड़े फिर कम हुए फिर बड़े और बाकियों का भी हमने यही देखा है कि नीचे उपर मार्किटे रहती है सबसे जो बरी बात है कि हमें देखना है कि हमारी मार्किट की क्या साइज है हमारी मार्किट पीछे क्यों नीचे क्यों जा रही है उसकी वज़ा है हमारा डिवैलिजेशन फेक्टर है उसकी वज़ा से हम हमेंसा आज मेरे खाल से हम 34 बिलियन डॉलर या 35 billion dollar market capitalization है. और यही market capitalization अगर हम 2000 में जाके देखते हैं, तो यह पांच billion dollar थी. और उसको अगर हम 2000 साथ में देखते हैं, तो 70 billion dollar थी. फिर यह market थोड़ी सी नीचे आई, फिर हमने इसको उपर 100 billion dollar तक उपर देखा था. तो बताने का मकस्द यह है कि हम compare करना बड़ा मुस्किल होगा किसी के बारे में के ना, लेकिन हाँ, पिछले दो साल हमारे बहुत अच्छे थे economy के, और हमने मुसलसल growth हासिल की, और उसमें हमारी GDP की भी size आपने देखा उपर आई, 290 billion dollar से 388 billion dollar पे हम चले गए. उसी वज़ा से tax to GDP साथ बहुत ज्यादा कम नहीं हुआ, लेकिन debt to GDP कम हुआ है. तो हम यह कह सकते हैं, कि हमने अपनी tax, हमने अपना जो debt है, उसको GDP से काफी नीचे हैं, और हमारी government की further चाइना का है. और इसके लावा अदर्स लोन इतने बड़े नहीं हैं कि पाकिस्तान को भुस्किलात आएगी. तो इंशालला पाकिस्तान काफी comfortable तरीके से यह pay off कर देगा. और आने वाले दिनों में हमारा remittance काफी बढ़ रहा है. ठर्टी त्री लास्ट मन्त का remittance हमारा थ्री पॉइंट वन बिलियन डॉलर था. और यह all time हाई है. तो हम expect करते हैं कि अगर remittance थोड़ा और बढ़ जाता है. और आपका export के नंबर अच्छे आ जाते हैं, तो इसाला ताला पाकिस्तान की फिकर आने वाले दिनों में कम हो सकती है. क्योंकि आपका current account बेतर हो जाएगा तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई बहुत बड़ा बहुत ज्यादा वरी होने की जरूरत है. आप decision ले. जो भी decision लेने मुलक के interest में लेते जाएं. decision नहीं लेंगे तो फिर खराबी होगी और उससे नुकसान होगा. पाकिस्तान हर सूरत में यह इनको जो भी government के लोग है, उनको यह message देना चाहता हूँ, कि आप priority पे एक ही जहन में बात रखें, कि मुलक को करना है. मुलक के interest की policy बनानी है. बिजनस बेंडों ने पैसे बहुत बना लिए और एक आदा सल अगर हम पैसे नहीं भी कमाते हैं तो कोई ऐसी बात नहीं है. हम अपने मुलक को strong देख रहे चाहते हैं और उसके लिए द्वाग हो हैं. Sir, thank you so much. हम बहुत ही मतलब हम इंतिजार कर रहे थे कि आपको interview even बहुत सारे viewers की request ही कि आपको interview last में मैं आपको request करूंगी कि आप investors को क्या message देंगे कि जब भी वो stock market में आते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं आप एहतियाद से काम करें तो आपका क्या message एंवेस्टर के लिए existing और new investors देखें नया investor हो उसके लिए तो सबसे पहले है कि study करें market को research report पढ़े और valuation को check करें और company के track record को देखें और जो sponsor होते हैं उनके हवाले से भी उनको check करने की जरूरत है कि sponsor क्या profit दिखाता भी है या नहीं दिखाता या दिखाने के बाद pay off भी करता है कि नहीं तो मैं समझता हूँ देखें कि value market में बहुत है opportunity बहुत है लेकि जारी बात है कि नया investor उसका आदी नहीं होता तो उसके लिए सिर्फ यह है कि broker house में बहुत सारी research report निकालते हैं और बहुत easily available हैं तो आप study जरूर करें बगएर study के काम ना करें और speculation से दूर रहें वारना speculation आपको नुक्सान पहुचा सकती है और उससे यह होगा कि फिर आगे future में आप investment करने के काबिल नहीं रहेंगे तो बेतर है कि आप दस लाग शे ना खरीदे लाग खरीदे लेकिन investment point of view से speculation point of view से नहीं थैंक यू सो मच फॉर यूर वैलियोबल टाइम बहुत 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 शुक्रिया इरादे जिनके उचे हों वो आला बक्त होते हैं जिन्दगी में इम्तिहां उन्हीं के सकत होते हैं इसी लिए इनसान क को मकाम तो मिलता है उसको समालना उसको केरी करना कोई आप जैसी सक्षिया से सी के सर बहुत शुक्रिया आप कर दाए मैं पाकिस्तान स्टॉक मार्केट अपडेट से आंबर अली इजाज़त लेती हैं आप से अल्ला हाफिज